Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम आपको गणेश जी की कथा सुनाएंगे। गणेश जी की कहानी है। तीज त्योहार के शुभ अवसर पर कहानी गणेश जी की कहानी पढ़ना बेहद शुभ माना जाता है। कहते हैं इससे व्रत पूजन का संपूर्ण फल प्राप्त हो जाता है। हिंदू धर्म में गणेश जी को प्रथम पूज्य देवता की उपाधि दी गई है, जिसका मतलब है किसी भी शुभ काम या पूजा पाठ से पहले गणेश जी की पूजा करना अनिवार्य है। वहीं हमारे शास्त्रों में गणेश जी से जुड़ी कई कहानियाँ और कथाओं का भी जिक्र किया गया है, जिससे किसी भी व्रत त्योहार के समय पढ़ना अत्यंत शुभ माना जाता है। ऐसे में गणेश चतुर्थी व्रत के समय भी गणेश जी की कथा जरूर पढ़नी चाहिए। चलो अब आपको गणेश जी की एक छोटी सी कहानी सुनाते हैं। एक नगर में एक बुढ़िया रहती थी जो रोजाना गणेश जी की पूजा विधि विधान से करती थी, लेकिन इस पूजा के लिए उसे रोजाना ही गणेश जी की प्रतिमा बनानी पड़ती थी। दरअसल वो मिट्टी की मूर्ति बनाती है, जिस पर वजह से वो मूर्ति गल जाती थी। एक दिन उसके घर के पास एक सेठ जी का मकान बन रहा था। बुढ़िया मकान बनाने वाले कारीगरों के पास जाकर बोली कि क्या तुम मेरे लिए पत्थर की एक गणेश प्रतिमा बना दोगे? कारीगरों ने तुरंत मना कर दिया। कहने लगे, जितनी देर में हम तेरे लिए प्रतिमा बनाएंगे उतनी देर में सेठ जी की दीवार ना बना लेंगे। बुढ़िया को बहुत ही दुख हुआ। वो कहने लगी, भगवान करे कि तुम्हारी दीवार टेढ़ी हो जाए। ऐसा कहते ही दीवार सच में टेढ़ी हो गई। इसके बाद से कारीगरों ने कई बार वो दीवार बनाने की कोशिश की, पर वो सीधी बन ही नहीं हो पा रही थी। शाम को जब सेठ जी आए तो देखा कि आज तो कुछ भी काम नहीं हुआ। तब उसमें से एक मिस्त्री ने सेठ जी को सारी बात बता दी। सेठ जी ने बुढ़िया को बुलवाया और उसे सोने की गणेश प्रतिमा ला कर दी, जिससे बाद उसकी दीवार सीधी हो गई। हे विनायक जी, जैसे आपने सेठ की दीवार सीधी की वैसे ही सबकी करना, सब आप पर सब पर आप अपनी कृपा बनाए रखना। Thank you. Please subscribe my channel for more videos.